दोस्तों, मैं आज आपके लिए जो हैसियत प्रमाण पत्र में क्या डाक्यूमेंट्स लगते हैं, ये क्या है, इसकी जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ। और दोस्तों, ये चीज़ें मैं ढूंढ ढांड के लाया हूँ आपसे, और ये चीज़ें सरकारी है, ये चेंज नियम होते हैं, वो चेंज हो सकते हैं। तो दोस्तों, इसलिए ध्यान रखें पूरी जानकारी के लिए, और आप किसी से ट्राई कर सकते हैं या फिर और उस पर जो वेबसाइट होती है उसकी, इस पर भी जा सकते हैं या किसी और से मिल सकते हो। तो दोस्तों, मैं आपको जहाँ तक हो सकेगा मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपको अच्छी से अच्छी जानकारी दूँ। तो दोस्तों, मैंने ये आपके हैसियत प्रमाण पत्र का वो बता रहा हूँ। तो दोस्तों, हैसियत प्रमाण पत्र एक ऐसा दस्तावेज है जिसके माध्यम से किसी व्यक्ति की आर्थिक स्थिति या मजबूती की जानकारी प्राप्त होती है। जब भी आप कोई टेंडर वगैरह लेना चाहते हो तो आपको अपनी हैसियत का प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होता है। कोई भी सरकारी ठेका लेना, बड़ी बड़ी बिल्डिंगों को बनाने का काम लेना, कोई भी सड़क का ठेका लेना या बैंक से लोन लेने आदि में भी हैसियत प्रमाण पत्र की आवश्यकता पड़ती है। पहले जब ऑनलाइन प्रक्रिया नहीं थी तो बहुत से लोग गलत प्रमाण पत्र बनवा कर धोखाधड़ी का भी शिकार हो जाते थे। तो दोस्तों, आजकल ये सिस्टम कम हो गया है क्योंकि आजकल ऑनलाइन हुआ है, लेकिन अब आज सारा काम ऑनलाइन हो चुका है, इसलिए हैसियत प्रमाण पत्र की जांच ऑनलाइन आसानी से की जा सकती है। इसलिए ऑनलाइन प्रक्रिया शुरू हो जाने से धोखाधड़ी के मामलों में काफ़ी हद तक कमी आई है। तो हैसियत प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन आवेदन करने से पहले आपको निम्नलिखित दस्तावेजों को अपने पास एकत्रित करके रख लेनी चाहिए ताकि आपको आवेदन करते समय कोई दिक्कत ना आए। तो दोस्तों देखो, ये देखिए, आवेदनकर्ता का फ़ोटो, पैन कार्ड, पते का प्रमाण पत्र जैसे Aadhaar card, voter ID card, driving licence, PAN card, passport आदि और आधार कार्ड रखना चाहिए। दूसरा, संपत्ति से संबंधित दस्तावेज, यानी कि जो आपकी संपत्ति है उसके दस्तावेज होने चाहिए। जैसे कृषि भूमि की स्थिति में सी एच फोर्टी वन व फोर्टी फाइव तथा one three five nine F की प्रमाणित खतौनी, जो आपका खाता संख्या वगैरह जो होती है, आप शायद जानते हैं सारी चीज़ें, ये चीज़ें होना चाहिए आपका। और संपत्ति के स्वामित्व का कोई साक्ष्य, यानी कि जो संपत्ति है वो किसके नाम से है, इसका भी आपको एक कोई साक्ष्य या गवाह चाहिए तो वो होना चाहिए। जैसे उसके अंदर मतलब उसका वो वो होना चाहिए। दर्शाई गई संपत्ति, भवन, भूमि का फोटोग्राफ भी आपको लगवाना है। तो दोस्तों, ये चीज़ें आपको एकत्रित करके रखनी चाहिए। दूसरी, चल संपत्ति। चल संपत्ति क्या है? जैसे वाहन की स्थिति में सक्षम प्राधिकारी का मूल्यांकन प्रमाण पत्र, बैंक में रखी गई संपत्ति के लिए बैंक प्राधिकरण से मूल्यांकन प्रमाण पत्र बैंक अथवा वित्तीय संस्था में कोई धनराशि हो तो इसके लिए बैंक का नाम, खाता संख्या एवं उसमें रखी धनराशि का विवरण दिया जाए। इसके लिए बैंक अथवा वित्तीय संस्था द्वारा निर्गत प्रमाण पत्र संलग्न किया जाए। यानी दोस्तों, मैं सीधी सी भाषा में बताना चाह रहा हूँ कि आप लोगों को जितना बैंक में जो पैसा वगैरह या फिर बैंक के अंदर जो अपने जेवर वगैरह जो होते हैं, सोने चांदी होते हैं, वो चीज़ अगर आपने रखी है तो उसकी जानकारी आपको बैंक में, बैंक की जो होती है वो देनी चाहिए, क्योंकि ये चल संपत्ति है। और आगे अन्य परिसंपत्तियों का विवरण, यानी कि अन्य परिसंपत्तियों का विवरण संबंधित प्रमाण पत्र क्या है, सभी संलग्न पीडीएफ पर फॉर्मेट, यानी कि आपके जितने भी कागज़ डॉक्यूमेंट जो होंगे उनको पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड किया जाता है, यानी पीडीएफ बना के उसको अपलोड किया जाता है। और संलग्न की यानी कि जो कॉपी लगाते हैं उसकी अधिकतम साइज़ 300 केबी होना चाहिए। दोस्तों, जिसको केबी का मतलब पता नहीं है वो ये बातें इसके अंदर होती है, कंप्यूटर वाले जानते हैं इस चीज़ को कि केबी क्या होता है, क्योंकि ये एक वो होती है साइज़ होती है उसकी अपलोड करने की कितने केबी में होनी चाहिए। अच्छा दोस्तों, आगे हैसियत प्रमाण पत्र बनवाने के लिए अन्य आवश्यक दिशा निर्देश और भी हैं, वो मैं आपको बता रहा हूँ। हैसियत प्रमाण पत्र में आवेदन करने के लिए सरकार द्वारा यानी कि सौ रुपये की फीस निर्धारित की गई है। इसके साथ ही यदि हम आप जन सेवा केंद्र द्वारा आवेदन करते हैं तो इसकी फ़ीस आपसे एक सौ बीस रुपये ली जाएगी। यानी कि दोस्तों, जो दुकानें होती हैं उनसे अगर आप ये फ़ीस मतलब वो आवेदन करते हो तो एक सौ बीस रुपये फ़ीस के लिए जाते हैं। दूसरा, चल संपत्ति की दशा में सिर्फ उन्हीं संपत्तियों का मूल्यांकन मान्य किया जाएगा जो आवेदनकर्ता के स्वयं नाम पर होगी। यानी कि जो चल संपत्ति है उसका सिर्फ स्वयं के नाम से होगा, उसी की मतलब उसी का मूल्यांकन किया जाएगा, मतलब वही मान्य होगी जो खुद के नाम से होती है। चल संपत्ति यानी कि जो पैसा है, गाड़ी है, ऐसी चीज़ें। दूसरा, यदि कोई संपत्ति संयुक्त संपत्ति है तो उस संपत्ति का मूल्यांकन मान्य नहीं किया जाएगा। यानी कि कोई संपत्ति ऐसी है जो आपके नाम से है, आपके बीवी के नाम से है या किसी और यार दोस्त के नाम से, तो उसका मूल्यांकन यानी कि उसको मान्य नहीं किया जाएगा। दोस्तों आगे चलते हैं। चल संपत्ति का कुल स्वीकार मूल्यांकन भार मुक्त अचल संपत्ति के कुल मूल्यांकन के आधे से अधिक नहीं होना चाहिए। दोस्तों इसका मतलब ये है कि जैसे आपकी जो संपत्ति है, अचल संपत्ति है, के मूल्यांकन के आधे से अधिक नहीं होना चाहिए। मतलब जो आपकी चल संपत्ति, चलने वाली संपत्ति है, वो अचल संपत्ति से आधे से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इसके आगे, इसके साथ ही किसी प्रकार की शासकीय देय बकाया होने की स्थिति में विभागवार देय धनराशि का विवरण प्रस्तुत करना अनिवार्य है। यानी कि जो शासकीय देय होता है, जो हमारा कभी बकाया ऋण होता है बैंकों का या किसी और का, तो वो प्रस्तुत करना पड़ता है, आपको उसकी एनओसी देनी पड़ती है। प्रमाण पत्र की वैधता जारी की गई तारीख से अगले दो वर्ष तक मान्य होगी। यानी दोस्तों दो वर्ष तक की ही मान्यता होगी, आपके जो प्रमाण पत्र है वो सिर्फ दो वर्ष तक ही मान्य रहेगा, उसके बाद में आपको इसका नवीनीकरण करवाना होगा। अगला पॉइंट, यदि किसी संपत्ति के स्वामित्व में संशोधन अथवा परिवर्तन किया जाता है तो प्रमाण पत्र पुनः जारी करवाने का संपूर्ण दायित्व आवेदनकर्ता का होगा। यानी कि आप अगर कोई परिवर्तन करना चाहते हो संपत्ति में, या फिर संपत्ति के जो मालिक होता है उसका अगर कोई और किसी का नाम करवाना चाहते तो उसका दायित्व आपको आवेदनकर्ता को ही करना होगा। किस अगला पॉइंट है, किसी भी प्रकार की बंधक संपत्ति का मूल्यांकन मान्य नहीं होगा। जो संपत्ति बंधक है, यानी किसी के गिरवी रखी हुई है, जैसे बैंक में रखी हुई है, सरकार में रखी है, तो उसका वो मान्य नहीं किया जाता है। आवेदनकर्ता अपनी समस्त अचल संपत्तियों का मूल्यांकन किसी भी उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट्स अप्रूव्ड वैल्यू से कराया जा सकता है, अन्यथा सभी अचल संपत्तियों की जांच तहसील द्वारा की जाएगी। यदि किसी आप गवर्नमेंट अप्रूव्ड वैल्यू द्वारा जांच करवाते हैं तो उसका एक पोर्टल पर पंजीकरण होना आवश्यक है। चल संपत्ति के प्रकरण आवेदन द्वारा चल संपत्ति के मूल्यांकन संबंधी गवर्नमेंट अप्रूव्ड वैल्यूअर अथवा सक्षम अधिकारी द्वारा संपत्ति के मूल्यांकन के समस्त अभिलेख अनिवार्य रूप से आवेदन करते समय ही पोर्टल पर अपलोड किए जाएंगे। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें हैं, बाकी इसमें लिखा है, इसका मतलब आप इसको सारी चीज़ों को पढ़ करके और ये देख सकते हो। आगे यदि आपको हैसियत प्रमाण पत्र की आवश्यकता है और आप इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आप हैसियत प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन आप किसी जन सेवा केंद्र के माध्यम से कर सकते हैं और साथ ही आप चाहे तो स्वयं भी ऑफिशियल पोर्ट के माध्यम से कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए आपको निम्न चरण पूर्ण करने होंगे, यानी कि ये चीज़ें, ये काम आपको करने होंगे। उसमें एक पहला पॉइंट है व्यक्तिगत विवरण, यानी आपको खुद का विवरण देना पड़ेगा। दूसरा है संपत्ति का विवरण देना पड़ेगा। तीसरा है अनिवार्य व्यक्तिगत संलग्न।
यानी कि जो व्यक्तिगत है, व्यक्तिगत सारी चीज़ें उसका संलग्न करना अनिवार्य है। संपत्ति के अनुसार संबंधित दस्तावेज, जो भी आपके पास संपत्ति है उसके सभी के दस्तावेज होना अनिवार्य है, वो भी देना पड़ेगा। और एक घोषणा पत्र। तो दोस्तों ये है अपने सारे हैसियत प्रमाण पत्र बनवाने के लिए सारे डाक्यूमेंट्स। तो दोस्तों अगर आपको ये बनवाना है तो मैं अगले वीडियो में इसकी ऑनलाइन प्रक्रिया का भी वो बताने वाला हूँ, तो आगे देखते रहें। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और अपने चैनल Tej Civil Contractor को सब्सक्राइब करें। Thank you दोस्तों।